हमारे देश में किसी भी सबजी को बनाने में मिर्च का काफी योगदान रहता है और हमारे देश में ही मिर्च से जुड़ी दो बातें बहुत लोग प्रे हैं पहली तो ये कि या हमारे देश से कोई तालुक नहीं रखती और या करीब 7-800 साल पहले भारत आई थी और दूसरा ये कि दुनिया के सबसे तीखी मिर्च भी भारत में ही पाई जाती है लेकिन एक मिर्च ऐसी भी है जो बिलकुल तीखी नहीं लगती जी आप सही समझ रहे हैं हम शिमला मिर्च की बात कर रहे हैं आज हम आपको शिमला मिर्च से ही जुड़ी कुछ खास बाते बताएंगे शिमला मिर्च वैसे तो भारत में 500 साल पहले से ही आई थी लेकिन इसके साक्षि 7,000 इसापूर्व के मिले हैं नेटिव अमेरिकन्स इतिहास में शिमला मिर्च का जिक्र आता है ऐसा माना जाता है कि यह मिर्च दुनिया भर में यहीं से फैली है इस मिर्च से क्रिसोफर कोलम्बस का नाम भी जुड़ा हुआ है जी हाँ वही कोलम्बस जिन्होंने अमेरिका की खोज की थी माना ये जाता है कि कोलंबस ही इस मिर्च को यूरोप तक ले कर आये थे आपको बता दे कि भारत में जब पुर्तगाली आये तो वो अपने साथ कई सबजियां और खाने का सामान भी ले कर आये उनमें से अधिकांश सामान पूरे भारत के हर किचन में पाये जाते हैं आपको यह भी जानकर हैरानी होगी कि इन में आलू, टमाटर, अनानास, पपीता और काजू भी शामिल हैं इसी लिस्ट में शिमला मिर्च का नाम भी आता है बतादें कि 1510 इसवी में जब पूर्टगालियों ने गोवा पर कबजा किया तो वे अपने साथ खास सबजियां भी लाए इसके बदले वे भारत से कई मसाले ले किर गए हमारे देश में क्यापसिकम के आते ही उसे भारतिये नाम दिया गया जी जिसे हम शिमला मिर्च कहते हैं बतादें कि शिमला मिर्च तमिलनाडू, करनाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और दक्कन के प्लेटू में उगाया जाता है वहीं थोड़ी बहुत इसकी खेती के रहल आंधप्रदेश, महारास्टा, पश्यमबंगाल, गुजराथ और गोवा में भी की जाती है देश भर में अलग-अलग रंग के शिमला मिर्च भी उगाये जा रहे हैं बता दी की शिमला मिर्च में विटामिन C, विटामिन E, विटामिन K, प्रोटीन, फाइबर, कार्व और विटामिन A जैसे जरूरी तत्व पाए जाते हैं इसके साथ ही इसमें आइरन, मेगनीशियम, पोटेशियम, फासफोरस, मेगनीज, कॉपर ये सब भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं अगर आपको यह विडियो पसंद आया तो हमारे फेस्बुक पेज पर लाइक करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें शुक्रिया सच कहेंगे ललूराओ